गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम सीखेंगे रोमन नंबर्स। आपने पहले भी रोमन नंबर्स याद करे हैं छोटी क्लासेस में, बट अब आपको याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जस्ट आपको ये टेबल याद करनी होगी और ये टेबल अगर आपको याद है तो आप इजीली किसी भी नंबर को रोमन नंबर्स में लिख सकते हैं। सो लेट्स सी है क्या ये टेबल। वन को डिनोट करने के लिए रोमन नंबर्स क्या होते हैं, जिसमें हम मैथ्स की लैंग्वेज को इंग्लिश की लैंग्वेज में लिखते हैं। किसमें? इंग्लिश के। या आप देख सकते हैं आई वी एक्स एल सी, ये सारे अल्फ़ाबेट्स हैं। तो रोमन नंबर्स मीन्स जिसमें हम नंबर्स को इंग्लिश की लैंग्वेज में लिख सकें उनको हम रोमन नंबर्स कहते हैं। तो वन को हम क्या लिख सकते हैं? आई, फाइव को वी, टेन को एक्स, फिफ्टी को एल, हंड्रेड को सी, फाइव हंड्रेड को टी, और एक और होता है थाउजेंड, थाउजेंड को हम लिखते हैं एम। तो ये अगर आपको टेबल याद है तो आप इजीली किसी भी नंबर का रोम, किसी भी नंबर को रोमन नंबर में लिख सकते हैं। सो एक बार अगेन रिपीट कर लेते हैं। वन को आई, फाइव को वी, टेन को एक्स, फिफ्टी को एल, हंड्रेड को सी। अगर आपको हंड्रेड तक भी याद है इट्स इनफ, आप ये फाइव लेटर्स भी याद कर सकते हैं बस। वन को, वन को आई, फाइव को वी, टेन को एक्स, फिफ्टी को एल, हंड्रेड को सी। तो आपने रोमन नंबर्स ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। एक बार हम वन टू टेन रिवाइज कर लेते हैं। तो वन को हमने क्या बोला? आई, टू को डबल आई, थ्री को ट्रिपल आई, फोर को वन आई एंड फाइव और फाइव वी, फाइव को वी, सिक्स को वी आई, सेवन को वी डबल आई, एट को वी ट्रिपल आई, नाइन को आई एक्स, टेन को एक्स। ये सारे रोमन नंबर्स किस में हैं? ये आई, वी और एक्स में। नाउ अब देखते हैं कि हम रोमन नंबर्स बिना याद करे भी कैसे निकाल सकते हैं। तो सपोज मेरे पास कोई रोमन नंबर लिखा है वी आई। अब मुझे पता करना है कि आखिर उसको नंबर्स में क्या बोलेंगे, वी आई। तो इस तरीके से जब लिखा हो, वी क्या है आपका? फाइव, आई क्या है आपका? वन। तो पहले फाइव लिखा है फिर वन लिखा है, पहले बड़ा लिखा है फिर छोटा लिखा है। तो इस कंडीशन में इसका रोमन नंबर होगा five plus one that is six. पहले बड़ा लिखा है बाद में छोटा लिखा है, मीन्स हम इसका रोमन नंबर निकाल, इसको नंबर्स में निकालने के लिए हम फाइव प्लस वन ऐड कर देंगे। क्या ऐड कर देंगे? फाइव प्लस वन। इन दोनों नंबर्स को आपस में ऐड कर देंगे और हमें पता चल जाएगा कि ये इसको नंबर्स में क्या बोलते हैं, सिक्स, या सिक्स का रोमन नंबर क्या है, वी आई। तो आपको पहला रूल समझ में आया कि जब आपका पहले बड़ा है फिर छोटा है पहले फाइव लिखा है, फिर बाद में वन लिखा है। तो इसका, इसको नंबर्स में निकालने के लिए हम फाइव प्लस वन करेंगे, दैट इज़ सिक्स. या अभी मुझे नंबर दे रखा है, रोमन नंबर बताना है, तो सपोज सिक्स है, सिक्स को हम इस तरीके से तोड़ेंगे कि हमें ये पता है, हमें पता है ना कि आई को हम वन बोलते हैं, फाइव को हम वी बोलते हैं, तो सिक्स को हमें इस वे में तोड़ना है कि that is five plus one. आप सिक्स को इस वे में नहीं तोड़ेंगे कि थ्री प्लस टू, फिर आपको पता तो नहीं है ना थ्री को हम क्या बोलेंगे, टू को क्या बोलेंगे हम, तो सिक्स को इस वे में तोड़ेंगे that is five plus one. अब फाइव को क्या बोलते हैं हम, वी, वन को क्या बोलते हैं, आई। तो आपको इजीली पता चल जाएगा कि सिक्स को हम रोमन नंबर्स में वी आई बोलते हैं। तो ये आपका फर्स्ट रूल है रोमन नंबर्स निकालने का। तो आप सबको फर्स्ट रूल समझ में आया। अब हम देखते हैं इसका सेकंड रूल कि सेकंड रूल क्या है रोमन नंबर्स निकालने का। सपोज ये लिखा हुआ है वन, आई और एक्स। अब आपको बताना है कि इसको नंबर्स में क्या बोलेंगे। तो आई और एक्स, पहले आई लिखा है, फटाफट से हमारे दिमाग में आ जाना चाहिए। आई किसको बोलते हैं हम, वन को। एक्स किसको बोलते हैं हम, टेन को। नाउ अब हम ऐड कर सकते हैं या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो सेकंड रूल जो है आपका, ये वन पहले लिखा है, टेन बाद में लिखा है, मीन्स पहले छोटा लिखा है बाद में बड़ा लिखा है। तो इसको नंबर्स में निकालने के लिए हम टेन में से वन सब्ट्रैक्ट कर देंगे। क्या कर देंगे, टेन में से one subtract, that is nine. Means I X को हम नंबर्स में क्या बोलते हैं, नाइन। अगर आपका यहाँ बड़ा है यहाँ छोटा है, मीन्स आपको ऐड करना है, और अगर यहाँ छोटा है यहाँ बड़ा है, इट मीन्स आपको सब्ट्रैक्ट करना है, क्योंकि आप टेन वन में से टेन तो सब्ट्रैक्ट करेंगे नहीं, टेन में से वन ही तो सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो ten minus one that is nine. One more example लेते हैं। ये लिखा हुआ है आई और वी, तो आई और वी को कैसे करेंगे हम, आई क्या है हमारा वन, वी क्या है हमारा five, that is five minus one four. So I V को हम नंबर्स में क्या बोलते हैं, फोर। अब सपोज नंबर आपको दे रखा है और आपसे कहा जाए रोमन नंबर में लिखो इसे, तो रोमन नंबर्स में लिखा, सपोज हम नाइन को ही ले लेते हैं कि नाइन को हमें किसमें लेना है, लिखना है रोमन नंबर्स में। अब हम नाइन को क्या लिख सकते हैं, एक तो लिख सकते हैं फाइव प्लस फोर, एक क्या लिख सकते हैं ten minus one. But five का हमें पता है, फोर का नहीं पता है, इस मीन्स हम ये नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे टेन माइनस वन, क्योंकि इसमें हमें टेन का भी पता है और वन का भी पता है। अब टेन क्या है हमारा एक्स, वन क्या है हमारा आई, बट हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, इट मीन्स आई क्या लगेगा हमारा पहले लगेगा। अगर हम ऐड करेंगे तो आई हमारा बाद में लगेगा, और अगर हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आई हमारा पहले लगेगा। तो ये आपका सेकंड रूल जिसमें हम नंबर्स को सब्ट्रैक्ट करके किसी भी नंबर का रोमन नंबर निकाल सकते हैं।
अब हम नेक्स्ट रूल देखते हैं। नेक्स्ट रूल क्या है? सपोज मुझे एक्स आई वी ये लिखा हुआ है, इसको मुझे नंबर्स में बताना है, तो कैसे बताऊंगी मैं? एक्स क्या है आपका? टेन, आई क्या है आपका? वन, वी क्या है आपका? फाइव। बस आपको ये पता होने चाहिए कि एक्स को मैंने आपको पहले भी याद कराया है, one I five V ten X fifty L hundred C. बस आपको हंड्रेड तक भी याद है, इट्स इनफ। तो एक्स को टेन बोला, आई को वन बोला, वी को फाइव बोला। अब नाउ इसको नंबर्स में कैसे लिखेंगे, तो देखिए पहले रूल में हमने ऐड किया क्योंकि उसमें पहले बड़ा था फिर छोटा नंबर था, इट मीन्स हम ऐड करेंगे। सेकंड रूल में पहले छोटा था फिर बड़ा था, मीन्स हमने सब्ट्रैक्ट किया। अब इस रूल में क्या करेंगे, टेन हमारा एज इट इज़ लिखा रहेगा, ऐड का साइन लगाएंगे हम, और फिर वही कंडीशन आ रही है, ये वन छोटा है, फाइव क्या है आपका बड़ा, क्या है फाइव बड़ा, इट मीन्स फाइव में से क्या सब्ट्रैक्ट कर देंगे हम वन, फाइव माइनस वन, तो क्या हो जाएगा ten plus four that is fourteen. तो आया समझ में आपको कि क्या किया मैंने, टेन जैसे लिखा हुआ है एज इट इज़ वही लिखा रहने दिया, प्लस का साइन लगाया, देन ये वन और ये फाइव। आप पहले ही रूल पढ़ चुके हैं कि जब ये छोटा नंबर पहले है और फाइव बड़ा नंबर बाद में है, इट मीन्स हम क्या करेंगे सब्ट्रैक्ट। तो ten plus five minus one that is fourteen, और fourteen it means X I V numbers में क्या लिखते हैं इसको फोर्टीन, और फोर्टीन को रोमन नंबर्स में क्या लिखते हैं एक्स आई वी। एक और एग्जाम्पल लेते हैं हम, जैसे अब मुझे नाइनटीन को रोमन नंबर्स में लिखना है, किस में लिखना है रोमन नंबर्स में। तो फर्स्टली मैं नाइनटीन को क्या करूँगी, पहले ब्रेक करूँगी। तो नाइनटीन को मैंने ब्रेक किया ten plus nine, okay, then और ब्रेक करूँगी क्योंकि मुझे टेन को रोमन नंबर्स में लिखना आता है बट नाइन को तो आता नहीं है ना, तो टेन को तो मैं ब्रेक करूँगी नहीं। अब टेन नाइन को क्या लिख सकती हूँ मैं, ten minus one, ten minus one. वैसी ही कंडीशन आ गई जैसी आपकी ऊपर आई थी। अब ten plus ten minus one means ten को क्या बोलेंगे हम एक्स, और टेन माइनस वन मीन्स वन को पहले लिखेंगे टेन बाद में लिखेंगे, तो वन को हम आई बोलते हैं और टेन को एक्स, तो नाइनटीन को क्या बोलते हैं हम X I X. Roman numbers में कैसे लिखेंगे नाइनटीन को एक्स आई एक्स। चलिए एक बार एक और रूल देखते हैं। एक और रूल क्या है, सपोज ये लिखा है दो बार आई, अब इस दो बार आई लिखा है तो इसको हम क्या बोलेंगे रोमन नंबर्स में क्या बोलेंगे इसको, आई टू टाइम्स रिपीट हो रहा है मीन्स वन, आई को हम वन बोलते हैं और दूसरे आई को भी वन, तो one plus one that is two. अब सपोज एक्स तीन बार रिपीट हो रहा है मीन्स एक्स को हम क्या बोलते हैं ten, so ten plus ten plus ten that is thirty.
सपोज़ आपका वी वी तीन बार रिपीट हो रहा है।